हेलो फ्रेंड्स इस चैनल पर हम आपके लिए हेल्थ मिस्टेर स्टोरीज और बॉलिवूड से जुड़ी सबी बाते लेकर आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और बेल आइकन को ज़रूर दबाए जिससे हमारे आने वाले सबी विडियो की नोटिफिकिशन मिले आपको सबसे करें दोस्तो आज हम आपको एक ऐसे पत्ते के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपकी सहत के लिए और आपकी स्वास्त के लिए दोनों के लिए बहुती ज्यादा लाबदायक होता है इस पत्ते का नाम महिंदी का पत्ता है महिंदी भारत में सुन्दरता को बढ़ाने के लिए उपयोग किया जाती है महिंदी का इस्तमाद महलाओ के अलावा पूरुज भी करते हैं और आज हम आपको महिंदी की पत्ते के कुछ ऐसे फाइदों के बारे में बतने जा रहे हैं जो आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे आए जान लेते हैं महिंदी की पत्ते के कुछ फाइदों के बारे में इनको साप करने के लिए मेहंदी को उपयोग आप लोग शहरी के खून को साप करने के लिए कर सकते इसके लिए आपको मेहंदी के कुछ पत्तों को लेना चाहिए और रात को सुद्रे समय उन्हें किसी बरतर में डाल कर उसमें पानी डाल दिना चाहिए और सुवह उट्टे समय पानी को जान कर पी ले इस पानी को पीने से आपके रक्त की सारी गंदगी बाहर निकल जाएगी जोड़ों के दर्द के लिए अगर किसी वेक्ति को जोड़ों के दर्द बहुत ही ज़्यादा परिशान कर रहे है तूस वेक्ति को महंदी और इरेंडी के पत्तों का बराबर मात्रा में पीस कर उसका लेप तयार कर लिना चाहिए लेप तयार कर दर्द वाली जगह पर लगाने से कुछी दिनों में जोड़ों का दर्द और घुटने का दर्द में आराम मिलता है सिर्दर्द या माईग्रेंग में चुटकरम अगर कोई वेक्ति अपने सिर्दर्द या माईग्रेंग की समस्य से बहुत ज़्यादा परिशान है तूस वेक्ति को मेहंदी को पीस कर पानी में घोल कर सिर पर लगाने से सिर्क दर्द में माईग्रेन की समस्या से चुटकरा मिल सकता है जले हुई जगह पर लगाने से आपको फायदा मिलता है अगर किसी वेक्ति को किसी भी प्रॉबलम की वज़े से कई जल जाता है तूस वेक्ति को मेंदी की छाल की पत्तो को पीस कर जले होई जगह पर लगाने से बहुती आराम मिलता है बालों के लिए लाबदा है या फिर गर्मियों के दिनों में यह लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फायदयमन होता है इसके लिए आपको अपने पैरों के तलवे और हाथ पैर पर मेहंदी लगा कर हलकी सिमालिश करने चाहिए ऐसा करने से शहर की गर्मी दिरे दिरे कम होने रगती है झाल